दोनी ने नहीं की तारीफ तो खत्पा हो गया ये पाकिस्तानी क्रिकेटर पाकिस्तानी बल्ले बाज फक्खर जमा ने हाल ही में एक इंटर्व्यू में खुलासा किया है कि टीम इंडिया के खिलाफ फाइनल मुकाबले में जब उन्होंने शतक लगाया तो विराट कोहली ने उनके लिए ताली बजाई लेकिन महेंदर सिंग दोनी ने ऐसा नहीं किया पाकिस्तानी उपनर फक्खर जमा उस मैट में जस प्रीत बुमराह की गेंद पर विकेट के पीछे दोनी के हाथों कैच आउट हो गए थे लेकिन वेग नो बॉल थी जिसका खामियाजा टीम इंडिया को हार के रूप में भुगतना पड़ा बुमराह की नो बॉल पर जीव नदान मिलने के बाद फक्खर जमा ने तबर्तोड बल्लेबाजी की और 114 रन बना कर अपनी टीम की जीत में अहम भुमिकाने भाई फकर का कहना है कि चैंपियन्स ट्रोफी में भारत के खिलाफ शतक बनाना बहुत मुश्किल काम था क्यूंकि बल्लेबाजी के दोरान भारती एक फील्डर्स और खुद कप्तान विराट कोहली लगातार मुझ पर जुबानी हमला कर रहे थे लेकिन इसके बावजूद मेरा ध्यान भंग नहीं हुआ और जब मैंने अपना शतक पूरा कर लिया तो कोहली ने मेरे लिए ताली बजाई जिससे मुझे सुखद आश्चरे हुआ लेकिन यहां देख कर बहुत मायूसी हुई कि दोनी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी भकर ने फाइनल मैच में बुमराह की गेंद पर लबके जाने के बाद अपनी प्रतिक्रिया बताई कि जब बुमराह की गेंद पर वो मैं इस दोनी के हाथों विकेट के पीछे कैच आउट हुए तो मेरा दिल बैठ गया और मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे मेरी सारी उम्मीदों और सपने को कुछल दिया गया हो मैंने सोचा कि मैं आउट कैसे हो सकता हूँ मुझे बड़ा स्कोर बनाना था तभी अमपायर ने मुझे रोका जो मेरे लिए नई आशा की किरन की तरह थी मुझे जब पता चला कि यह नो बॉल थी और मैं आउट नहीं हूँ तो मुझे लगा आज मेरा देन है और मुझे बड़ा स्कोर बनाना हूँ आपको बता दें कि फखर जमा की 114 रनों की पारी ही भारत पाकिस्तान के इस मैच में निरनायक थाबित हुई और टीम इंडिया ये मैट 180 रनों से हार गई